स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। चलिए दोस्तों सीखते हैं mishrit bhinn ka ghatana कैसे करते हैं। जैसे क्वेश्चन है दो सही दो बटे पाँच माइनस एक सही तीन बटे चार माइनस तीन सही एक बटे छः माइनस पाँच सही एक बटे तीन। ये दोस्तों क्या है, मिश्रित भिन्न में है, यानी दो सही दो बटे पाँच क्या है मिश्रित भिन्न में, एक सही तीन बटे चार मिश्रित भिन्न में है। इसी प्रकार तीन सही एक बटे छः भी मिश्रित भिन्न में है, पाँच सही एक बटे तीन भी मिश्रित भिन्न में है। यह क्या है, mishrit bhinn ka ghatana है। तो दोस्तों आप सबसे पहले जो मिश्रित भिन्न है इसको सिंपल भिन्न में परिवर्तित करेंगे। आप क्या करेंगे, पाँच का गुणा दो में करेंगे और इसको जोड़ देंगे, यानी क्या हो जाएगा पाँच दूनी दस, दस दो बारह, इसका और इसका गुणा करेंगे और इसको आपस में जोड़ देंगे तो पाँच दूना दस, दो बारह। तो यहाँ से दोस्तों क्या हो जाएगा बारह बटे पाँच और माइनस है तो माइनस चार का गुणा एक में करेंगे तो चार एकन्नम चार, चार में एक को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा सात बटे चार, माइनस छः त्रिक अठारह, अठारह में एक को जोड़ेंगे तो उन्नीस बटे छः हो गया, माइनस इसका इसका गुणा करेंगे इसको जोड़ देंगे, यानी तीन पचे पंद्रह, पंद्रह में एक को जोड़ेंगे तो सोलह बटे तीन हो गया। दोस्तों जो मिश्रित भिन्न के रूप में था अब वह सिंपल भिन्न के रूप में हो गया। तो दोस्तों तो अब आप क्या करेंगे, अब आप हर का एलसीएम ले लेंगे। अगर कोई भी भिन्न दिया गया है तो ऊपर वाला भाग अंश ए अंश है, ए नीचे वाला भाग हर है। तो भिन्न के घटाना हो या bhinn ka Jod हो तो आप चाहे तो एलसीएम मेथड से भी कर सकते हैं, चाहे तिर्यक गुणा मेथड से। तिर्यक गुणा मेथड ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो इसलिए आप हर का एलसीएम ले लेंगे। तो हर क्या है, पाँच चार छः तीन, ये क्या है हर है, तो आप इसका एलसीएम लेंगे तो पाँच हो गया, चार छः तीन का आप चलिए एलसीएम ले लेते हैं। तो यहाँ से आप एक ऐसी सबसे छोटी संख्या से भाग देंगे जिससे कि किसी एक या एक से अधिक में पूरा पूरा भाग चला जाए। तो सबसे छोटा दो से भाग करेंगे, पाँच में दो का भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा तो आप उसको वैसे ही लिख देंगे। चार में दो का भाग करेंगे तो दो बार जाएगा, छः में दो का भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, तीन में दो का पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा तो वैसे ही लिख लेंगे। जिसमें पूरा पूरा भाग ना जाए उसको आप वैसे ही लिख लेंगे। फिर देखिए दोस्तों दो से भाग चला जाएगा तो दो से भाग करेंगे, पाँच में पूरा पूरा नहीं जाएगा तो पाँच को वैसे ही लिख देंगे। दो में दो से भाग करेंगे तो एक बार जाएगा, तीन में भाग नहीं जाएगा तो तीन को वैसे ही लिख देंगे, इस तीन को भी वैसे ही लिख देंगे। अब दोस्तों दो से यहाँ देखिए तीन है तो दो से बड़ा क्या होगा, तीन होगा, तीन से भाग करेंगे क्योंकि यहाँ दो बार तीन है तो तीनों तीन से इसमें भाग चला जाएगा। पाँच में तीन से भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा तो पाँच लिख देंगे, एक को आप वैसे ही लिखते चले जाएंगे। और यहाँ देखिए तीन में तीन का भाग करेंगे तो एक हो जाएगा, तीन में तीन का भाग करेंगे तो एक हो जाएगा। अब लास्ट में पाँच बच गया है तो पाँच से भाग कर देंगे, पाँच इकन्नम पाँच, एक एक को ऐसे ही लिख देंगे। एलसीएम में होता क्या है दोस्तों, आपको लास्ट में एक एक लेकर आना होता है। तो यहाँ से इस तरफ जो आएगा वही एलसीएम होगा, यानी पाँच तिहाई पंद्रह, इसका आपस में गुणा कर देंगे, जो आएगा वही एलसीएम होगा, यानी दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच, इसका गुणा कर देंगे तो पाँच तिहाई पंद्रह दूना तीस दूना साठ। तो दोस्तों यहाँ से एलसीएम क्या निकल कर आया, यहाँ से एलसीएम साठ निकल कर आएगा। तो आप क्या करेंगे दोस्तों, पूरे का बटा करके साठ जो एलसीएम निकल कर आएगा उसको नीचे लिख देंगे। अब क्या करेंगे, इस साठ में बारह बटे पाँच के भिन्न के हर यानी पाँच का भाग करेंगे। साठ में पाँच का भाग करेंगे तो कितनी बार जाएगा, बारह बार जाएगा। उस बारह का अंश में गुणा कर देंगे, अंश में बारह है, इस साठ में पाँच से भाग देने पर बारह आया है तो वह बारह का आप इन, इस अंश में गुणा कर देंगे। इसी प्रकार देखिए माइनस है तो माइनस कर देंगे। देखिए साठ में चार से भाग करेंगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा, पंद्रह बार जाएगा, उस पंद्रह का अंश में गुणा कर देंगे यानी सात गुणे पंद्रह कर देंगे। यहाँ से माइनस है तो माइनस कर देंगे। देखिए साठ में छः का भाग करेंगे तो दोस्तों कितनी बार जाएगा, दस बार जाएगा, तो उस दस का अंश में गुणा कर देंगे यानी उन्नीस गुणे दस हो गया। अब देखिए यहाँ तीन है, साठ में तीन से भाग करेंगे तो कितनी बार जाएगा दोस्तों, बीस बार जाएगा, उस बीस का सोलह में आप गुणा कर देंगे। यहाँ माइनस है तो माइनस लिख देंगे। यहाँ से साठ में तीन का भाग करेंगे तो बीस बार जाएगा, उस बीस का सोलह में यानी सोलह गुणे बीस हो गया दोस्तों। तो यहाँ से इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे, बारह में बारह का गुणा करेंगे एक सौ चौवालीस हो जाएगा, माइनस है तो माइनस हो गया, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच हो गया, माइनस है तो माइनस, उन्नीस में दस का गुणा करेंगे एक सौ नब्बे हो जाएगा, माइनस सोलह में बीस का गुणा करेंगे तो सोलह दूना बत्तीस यानी तीन सौ बीस हो जाएगा। बटे दोस्तों क्या हो गया, बटे ये साठ हो गया, साठ ये वाला साठ बटे के रूप में हो गया। तो यहाँ से आगे चलिए सॉल्व करते हैं। तो आप क्या करेंगे, सिंपल सा इन सभी को ऐड कर देंगे और चिन्ह माइनस का लगा देंगे, क्योंकि माइनस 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 सभी संख्याएं प्लस हो जाएंगी और चिन्ह माइनस का लग जाएगा। तो यहाँ से एक सौ चौवालीस हो गया, माइनस लिख देंगे, चाहे तो आप माइनस सब में मिल रहा है कॉमन भी ले सकते हैं। तो चलिए चाहे तो आप कॉमन लेकर भी कर सकते हैं, अगर ना समझ में आए माइनस सब में मिल रहा है तो माइनस को आप कॉमन भी कर सकते हैं, नहीं तो आप डायरेक्ट इसको जोड़ करके चिन्ह माइनस का लगा देंगे। तो चलिए इसको जोड़ते हैं, जीरो जीरो और पाँच मिलकर पाँच हो जाएगा, और यहाँ दो और नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह में जीरो जोड़ेंगे तो ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह की एक हासिल क्या हो गया दोस्तों, एक हो गया। तीन में एक को जोड़ेंगे तो चार, चार में एक को जोड़ेंगे पाँच, पाँच प्लस एक करेंगे तो छः हो जाएगा। तीन एक चार एक पाँच एक हासिल छः हो गया। बटे कितना हो जाएगा दोस्तों, बटे साठ हो जाएगा। छोटी संख्या में से बड़ी संख्या नहीं घटा सकते हैं तो आप इसका जस्ट उल्टा करेंगे, बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाएंगे और बड़ी संख्या के आगे का चिन्ह लगा देंगे, यानी छः से पंद्रह में से आप एक सौ चौवालीस को घटा देंगे, घटाएंगे तो एक हो जाएगा। ग्यारह में से सात, ओ, ग्यारह में से चार को घटाएंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। यहाँ बचा क्या, पाँच में से एक को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा, चार सौ इकहत्तर हो गया। और यहाँ बड़ी संख्या के आगे का चिन्ह क्या है, माइनस का है, तो माइनस लगा देंगे। बस सिंपल सा इसको रख देंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, माइनस चार सौ इकहत्तर बटे साठ हो जाएगा। अब इसको सिंपल चलिए करते हैं, देखिए सिंपल होगा। अगर तीन से काटेंगे तो तीन इक्यानम, तीन पचे पंद्रह, तीन सत्त इक्कीस। हाँ दोस्तों तीन से कट सकता है, तीन से काटेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन इक्यानम तीन, यहाँ सत्रह हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह, दो बचेगा एक हो जाएगा, तो तीन सत इक्कीस हो गया, और तीन से काटेंगे तो बीस हो जाएगा। यहाँ से माइनस एक सौ सत्तावन बटे बीस आएगा, जो कि यही क्या है, राइट आंसर है, इससे ज़्यादा सिंपल नहीं हो सकता है। देखिए यहाँ तीन से हमने काटा, तीन इक्यानम तीन, एक बचा तो सत्रह हो गया, तीन पचे पंद्रह, दो बचा इक्कीस हो गया, तीन सत इक्कीस, यहाँ तीन से काटेंगे बीस हो जाएगा, यानी एक सौ सत माइनस एक सौ सत्तावन बटे बीस इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।